नमस्कार, मैं अनुष्का, Bihari news में आपका स्वागत है। आज शाम तक की खबरों को जानने से पहले एक नजर डालते हैं अब तक की सुर्खियों पर। चौथे चरण के लिए आज से शुरू है नामांकन। बिहार के ShubhamKumar बने U P S C topper. बीस अक्टूबर को राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद आएंगे बिहार। साल दो हज़ार बाईस के लिए सरकारी छुट्टियों की लिस्ट हुई जारी। Patna High Court में फिजिकल सुनवाई से पहले लागू हुए नए नियम। तो आइए अब जानते हैं खबरें विस्तार से। बिहार के ShubhamKumar बने U P S C topper. बीस सालों के बाद बिहार की मिट्टी के लाल ने एक बार फिर से देश की सबसे बड़ी परीक्षा में अपना परचम पहली रैंक लाकर लहराया है। कटिहार जिले के रहने वाले ShubhamKumar ने यू पी एस सी दो हज़ार बीस के फाइनल परीक्षा में रैंक वन हासिल किया है। बीते शाम जब रिजल्ट जारी हुआ तभी से ही रैंक वन होल्डर बिहार के लाल की देश भर में चर्चा होने लगी। बता दें कि आई ए एस टॉपर ShubhamKumar कटिहार के कुम्हरी इलाके के रहने वाले हैं। शुभम ने दसवीं तक की पढ़ाई विद्या विहार रेसिडेंशियल स्कूल पूर्णिया से की, बारहवीं की पढ़ाई चिन्मया विद्यालय बोकारो से की और छियानवे प्रतिशत अंक से वे उत्तीर्ण भी हुए, जिसके बाद आई I T Mumbai से सिविल इंजीनियरिंग भी किया। फिर उन्होंने यू पी एस सी की तैयारी को चुना और उसे शुरू कर दिया। उन्होंने बताया कि कोविड के कारण बीते साल तैयारी नहीं कर पाया था, इसलिए एक कमरे में बंद होकर तैयारी करता रहा। वहीं सफलता पर मुख्यमंत्री Nitish कुमार ने भी ट्वीट कर बधाई दी। बताते चले कि टॉप टेन में तीन बिहारी छात्रों ने स्थान पाया है। चौथे चरण के लिए आज से शुरू है नामांकन। त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव के लिए आज से चौथे चरण के नामांकन का दौर शुरू हो गया है। इस पेज में छत्तीस जिलों के तिरपन प्रखंडों में नामांकन शुरू किए गए। इस दौरान आज कई उम्मीदवारों ने छह अलग अलग पदों के लिए अपना नामांकन पर्चा भरा। बताते चले कि नामांकन भरने के लिए सात दिनों का समय दिया गया है, जिसके तहत एक अक्टूबर तक ही इस चरण में आने वाले प्रत्याशी अपना नामांकन दाखिल कर सकते हैं और नाम वापस लेने के लिए अंतिम समय छह अक्टूबर तक का दिया गया है। प्रत्याशियों के नामांकन पत्रों की स्क्रूटनी की प्रक्रिया चार अक्टूबर तक होगी। इस दौरान जिनके दावे सत्य नहीं पाएंगे उनका पत्र रद्द भी किया जा सकता है। बताते चले कि चौथे चरण की वोटिंग बीस अक्टूबर को होनी है। बीस अक्टूबर को राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद आएंगे बिहार। बिहार विधानसभा के शताब्दी वर्ष समारोह में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद भी हिस्सा लेने वाले हैं। इसके लिए तारीख भी अब तय हो गई है। राष्ट्रपति का बिहार दौरा बीस अक्टूबर को होगा। वे बीस अक्टूबर को बिहार आएंगे और उसके अगले दिन बिहार विधानसभा भवन के शताब्दी समारोह में हिस्सा लेंगे। इस बात की जानकारी बीते दिन विधानसभा अध्यक्ष विजय कुमार सिन्हा ने अपने दिल्ली प्रवास से लौटने के बाद मुख्यमंत्री को जारी किया। कार्यक्रम के बारे में जानकारी दी गई है कि राष्ट्रपति के सम्मान में विधानसभा अध्यक्ष की ओर से अपने आवास दो देशरत्न मार्ग पटना में रात्रि भोज और सांस्कृतिक कार्यक्रम का आयोजन किया जाएगा। इसे लेकर सत्ताईस अक्टूबर को विधानसभा अध्यक्ष एक उच्च स्तरीय बैठक करेंगे।
साल दो हज़ार बाईस के लिए सरकारी छुट्टियों की लिस्ट हुई जारी। अगले साल के लिए बिहार सरकार के कर्मचारियों के लिए सरकारी अवकाश कैलेंडर को जारी कर दिया गया है। नए सरकारी कैलेंडर के कैबिनेट से मंजूरी के बाद जारी किया गया है। इसके तहत अगले साल कई खास त्योहार ऐसे दिनों में होंगे जिसके कारण सरकारी कर्मियों को दो तीन दिनों तक की भी छुट्टी मिल सकती है। बिहार सरकार के दो हज़ार बाईस अवकाश कैलेंडर के अनुसार सचिवालय कर्मियों को दुर्गा पूजा के दौरान लगातार पांच दिन की लंबी छुट्टी मिलेगी। तो वहीं अठारह मार्च को शुक्रवार और उन्नीस मार्च दो हज़ार बाईस को शनिवार पड़ रहा है, यानी कि अगले दिन रविवार को भी साप्ताहिक छुट्टी रहेगी। इस अनुसार होली में भी ज्यादा दिन की छुट्टी मिलेगी। कैलेंडर में राज्य सरकार के अंदर आने वाले सभी कार्यालय और राजस्व दंडाधिकारी न्यायालय के लिए पंद्रह अवकाश की घोषणा की गई है। Patna High Court में फिजिकल सुनवाई से पहले लागू हुए नए नियम। लंबे समय के बाद सत्ताईस september से Patna High Court में फिजिकल सुनवाई की प्रक्रिया शुरू हुई हो जाएगी। हालांकि इस दौरान कई ऐसे नए और सख्त नियम भी बनाए गए हैं ताकि कोर्ट परिसर में किसी भी तरह के संक्रमण की केस न आ सके। एस ओ पी के तहत इसके तहत सप्ताह में चार दिन फिजिकल कोर्ट और एक दिन ऑनलाइन सुनवाई होगी। साथ ही कोर्ट परिसर एवं कोर्ट रूम में प्रवेश के लिए नए नियम तय किए गए हैं, जिसके तहत गेट संख्या एक से जजों के आने जाने की व्यवस्था है, जबकि गेट संख्या तीन से अधिवक्ता, क्लर्क एवं स्टाफ का आना जाना होगा। गेट संख्या चार से पैदल चलने वाले कोर्ट परिसर में आ सकेंगे। साथ ही प्रवेश करने वाले प्रत्येक व्यक्ति की थर्मल स्कैनिंग करने के बाद ही उन्हें कोर्ट परिसर में प्रवेश की अनुमति दी जाएगी। अब आइए जानते हैं बिहार के मौसम का हाल। मौसम विभाग की माने तो आए दिन राज्य के मौसम में कई बदलाव देखने को मिल रहा है। मौसम विज्ञान केंद्र पटना से मिली जानकारी के मुताबिक इन दिनों मानसून की ट्रफ लाइन जैसलमेर, अजमेर, डाल्टनगंज, जमशेदपुर, दीघा होते हुए पूर्व बंगाल की खाड़ी की ओर गुजर रहा है। दूसरी तरफ एक चक्रवाती परिसंचरण का क्षेत्र उत्तर पूर्व मध्य प्रदेश एवं समीपवर्ती दक्षिण उत्तर प्रदेश में बना है। साथ ही साथ कम दबाव का क्षेत्र पूर्व मध्य बंगाल की खाड़ी में ही बना है, जो कि अड़तालीस घंटों के दौरान पश्चिम उत्तर दिशा की ओर बढ़ते हुए ओडिशा तट पर पहुंच सकता है। इन मौसमी कारकों की वजह से चौबीस से अड़तालीस घंटों के दौरान राज्य के पश्चिमी भागों के हिस्सों में अच्छी बारिश होने की संभावना है। शेष बिहार के एक या दो स्थानों पर हल्के से मध्यम स्तर की बारिश हो सकती है। ब्लैक फंगस के मामले काबू में आने से वार्डों को किया जाएगा बंद। राजधानी पटना समेत अन्य हिस्सों से कोरोना संक्रमण के साथ ही साथ ब्लैक फंगस के मामले भी अब खत्म होने की कगार पर आ गए हैं। वर्तमान में पी एम सी एच और एम्स में एक भी ब्लैक फंगस के मरीज नहीं भर्ती हैं। अस्पताल के अधिकारी इस स्थिति को देखते हुए पी एम सी एच और एम्स में ब्लैक फंगस के लिए बने स्पेशल वार्ड को बंद कर सकते हैं। हालांकि मरीज फॉलोअप के लिए जा सकते हैं। दूसरी तरफ आपको बताते चले कि आई जी I am S में सिर्फ आठ ब्लैक फंगस के मरीज बचे हैं, जो कि इलाजरत है। हालांकि ये सभी मरीज जनरल फंगस वार्ड में भर्ती हैं, यानी कि इनकी हालत गंभीर नहीं है।
भारत बंद को Bihar में सफल बनाने के लिए महागठबंधन तैयारी में जुटा। सोमवार यानी कि सत्ताईस september को किसान आंदोलन और नए कृषि कानूनों के विरोध में भारत बंद रहने वाला है। इसे Bihar में सफल बनाने को लेकर महागठबंधन ने कमर कस ली है। बीते दिन इसे लेकर नेता प्रतिपक्ष Tejashwi यादव की अध्यक्षता में पूर्व सी एम राबड़ी देवी के आवास पर महागठबंधन की बैठक हुई। इस बैठक में महागठबंधन ने सत्ताईस september को होने वाले भारत बंद का सक्रिय समर्थन करने का फैसला किया। इस दौरान बैठक में शामिल नेताओं ने कहा कि महागठबंधन मजबूती के साथ अन्नदाताओं के साथ है। बैठक में शामिल राजद, कांग्रेस, माले, सी पी आई और सी पी एम नेताओं ने भी भारत बंद को Bihar के अड़तीस जिलों में सफल बनाने की बात कही। Bihar में पांच जिलों से नए कोरोना संक्रमितों की हुई पुष्टि। Bihar में गिने चुने कोरोना के मामले पाए जा रहे हैं। स्वास्थ्य विभाग के द्वारा जारी किए गए ताजा आंकड़ों के मुताबिक बीते दिन के पिछले चौबीस घंटे के दौरान Bihar में दस नए संक्रमितों की पहचान हुई है। इसके तहत दरभंगा और पटना से तीन तीन मरीजों की पुष्टि हुई, जबकि सुपौल, मधुबनी और अररिया जिले से एक एक मामले सामने आए, जबकि एक संक्रमण का मामला दूसरे राज्य से आए व्यक्ति का पाया गया। इस दौरान पांच मरीज स्वस्थ भी हुए हैं, जिसके बाद राज्य में कोरोना के कुल एक्टिव मरीजों की संख्या साठ हो गई है। वहीं अब रिकवरी दर अंठानवे दशमलव छह छह प्रतिशत पर पहुंच गया है। देश के बड़े विपक्षी नेताओं से समर्थन मांग रहे हैं Tejashwi यादव। जाति के आधार पर जनगणना कराए जाने को लेकर Bihar के सबसे बड़े विपक्षी दल के नेता Tejashwi यादव ने अब देश भर से विपक्षी नेताओं को लामबंद करना शुरू कर दिया है। यह एक्शन Tejashwi यादव ने तब लिया है जब केंद्र सरकार के द्वारा जातीय जनगणना पर सुप्रीम कोर्ट में हलफनामा दिया गया। इस बाबत Tejashwi यादव ने देश के तमाम विपक्षी पार्टियों के बड़े नेताओं को पत्र लिखा है और केंद्र सरकार के इस हलफनामे के विरोध में समर्थन मांगा है। पत्र में लिखा गया है कि केंद्र सरकार का यह फैसला देश के विकास को बाधित करेगा। बताते चले कि इस पत्र के जरिए देश के तैंतीस बड़े नेताओं से समर्थन मांगा गया है, जिनमें नवीन पटनायक, सोनिया गांधी, राहुल गांधी, ममता बनर्जी, महबूबा मुफ्ती, केजरीवाल, हेमंत। बताते चले कि इस पत्र के जरिए देश के तैंतीस बड़े नेताओं से समर्थन मांगा गया है, जिनमें नवीन पटनायक, सोनिया गांधी, राहुल गांधी, ममता बनर्जी, महबूबा मुफ्ती, केजरीवाल, हेमंत सोरेन आदि नेताओं के नाम शामिल हैं। Bihar में नई क्षेत्रीय पार्टी बनाएंगे पूर्व केंद्रीय मंत्री। तीस september को एक नई पार्टी का ऐलान हो सकता है, जिसके सूत्रधार पूर्व केंद्रीय मंत्री नागमणि होने वाले हैं। इसके तहत लोगों को जुटाने के लिए वे बीते दिन समस्तीपुर पहुंचे। इस दौरान प्रेस को संबोधित करते हुए पूर्व केंद्रीय मंत्री नागमणि ने कहा कि तीस september को वे पटना में नई सोच और नए मुद्दे के साथ पार्टी का गठन करने जा रहा है। इसको लेकर वे Bihar के सभी जिलों का भ्रमण कर रहे हैं। उनका कहना है कि वे जनता की डिमांड पर अपनी नई पार्टी का गठन कर रहे हैं, जो कि अमर सिंह जगदेव प्रसाद की नीति और सिद्धांतों पर काम करेगी। वहीं उन्होंने यह भी कहा कि Bihar में पंद्रह साल लालू प्रसाद के शासन और सोलह साल Nitish कुमार के शासन से Bihar की जनता अब ऊब चुकी है।
बिहार भाजपा के नेता ने जातीय जनगणना के मुद्दे को बताया विपक्ष की राजनीति। बिहार में जातीय जनगणना को लेकर विपक्ष हावी है तो वहीं सत्ता पक्ष जदयू भी इसके पुरजोर समर्थन में है, मगर बीजेपी की तरफ से स्थिति साफ नहीं है। बीजेपी इस मुद्दे को विपक्ष की राजनीति बता रही है। इसे लेकर बीते दिन प्रदेश भाजपा के प्रवक्ता और पूर्व विधायक मनोज शर्मा ने बयान दिया और कहा कि जातीय जनगणना को लेकर मची हाय तौबा पूरी तरह से राजनीति से प्रेरित है। इसे लेकर धारणा बनाने से पहले कई पहलुओं पर काम करने की जरूरत है। साथ ही भाजपा प्रदेश प्रवक्ता ने यह भी कहा कि बिहार के बारे में एक बात बहुत साफ हो जानी चाहिए कि इस राज्य में विकास का आधार यहाँ के श्रमिक वर्ग से बनेगा। वह अपने ढंग के विकास का एक मॉडल खड़ा कर सकता है। Bihar A I M I am के प्रदेश अध्यक्ष ने राष्ट्रपति को भेजा ज्ञापन। दिल्ली में A I M I am के राष्ट्रीय अध्यक्ष असदुद्दीन ओवैसी के सरकारी आवास पर पथराव की घटना को लेकर बिहार के A I M I am नेताओं में आक्रोश व्याप्त है। इस मुद्दे को लेकर यहां के नेताओं ने केंद्र सरकार पर जमकर आरोप लगाए। इस बाबत बीते दिन शुक्रवार को A I M I am के प्रदेश अध्यक्ष अख्तरुल ईमान ने प्रेस वार्ता के दौरान कहा कि देश की राजधानी दिल्ली में ओवैसी के आवास पर जिस तरह से प्रस्ताव किया गया है, वहाँ की कानून व्यवस्था पूर्ण रूप से केंद्र सरकार के अधीन होती है। इसे लेकर राष्ट्रपति को भी एक ज्ञापन भेजा गया ताकि इस तरह के पथराव की घटना दोबारा ना हो सके। मुकेश सहनी ने राजद सुप्रीमो को दी घर में अनुशासन लाने की नसीहत। राजद की तरफ से पिछले दिनों ही जिला अध्यक्षों और कार्यकर्ताओं के लिए प्रशिक्षण शिविर का आयोजन किया गया था, जिसमें लालू प्रसाद यादव ने अनुशासन का पाठ सिखाया था। मगर इसे लेकर एन डी ए गठबंधन दल के नेता तरह तरह से तंज कस रहे हैं। इस बाबत एक इंटरव्यू में वी I P प्रमुख मुकेश सहनी ने लालू प्रसाद को खुद अनुशासित रहने की नसीहत दे डाली। प्रभात खबर को दिए गए एक इंटरव्यू में मत्स्य एवं पशुपालन मंत्री मुकेश सहनी ने कहा कि राजद सुप्रीमो लालू यादव को कार्यकर्ताओं से पहले अपने घर में अनुशासन लागू करना चाहिए। ये बातें राजद के आंतरिक विवाद को लेकर कही गई। पूर्व खिलाड़ियों के लिए बी सी सी आई करेगी मदद की पेशकश। भारत की तरफ से खेलने वाले रिटायर्ड खिलाड़ियों की मदद करने का प्लान बी सी सी आई बना रही है। भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड की शीर्ष परिषद की बैठक में भारतीय क्रिकेटर संघ का प्रतिनिधित्व करने वाले पूर्व टेस्ट सलामी बल्लेबाज अंशुमन गायकवाड़ ने बीते दिन कहा कि बोर्ड पूर्व खिलाड़ियों के लिए पेंशन प्रस्ताव लाने को तैयार है। आई सी ए के लंबे समय से चले आ रहे मांगों में पच्चीस से कम फर्स्ट क्लास मैच खेल खेलने वाले पूर्व खिलाड़ियों के लिए पेंशन दिए जाने का प्रस्ताव है। इसके अलावा पूर्व क्रिकेटरों की विधवाओं और महिला घरेलू क्रिकेटरों के लिए पेंशन भी शामिल है। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है कि आपके अनुसार आपको बिहार की कौन सी राजनीतिक पार्टी सबसे ज्यादा अच्छी लगती है? आप अपने जवाब हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताएं और बिहार से जुड़े खबरों से अपडेटेड रहने के लिए जुड़े रहे Bihari news के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।